यह का गुड़न तुमसे ना हो पाएगा धारवाइक में लीड रोल करने वाले निशान सिंग मलकानी ने जोकी लुदियाना पहुँचे होटल में चले कारिक्रम के दौरान निशान ने बताया कि उनका जनम दुबई में हो और स्कूलिंग डिली के स्कूल से हुई कॉलकाता में एक दिन जब वे ट्रेन में सफर कर रहे थे तो धारवाइक के डिरेक्टर ने उनसे पूचा कि क्या वे मॉडल है तो उन्होंने का नई वे स्टूडेंट है इतने भी डिरेक्टर ने उन्हें चैनल के लिए ओडीशन के लिए बुलाया बस उसके बाद उनके करि कुछ रहे होंगे हम यह क्या बोलते जा रहे हैं होफुली आपने ने पहचान लिया होगा येस वह हैर इन स्मार्ट सिटी लुध्याना टू इंट्रड्यूस वन आफ ती वेरी हैंसमें टेलेंट एक्टर मिस्टर निशान मलकानी जिस जिनको आप अभी देख रहे हैं एक जो डेली सोप तेलीकास हो रहा है जी टीवी पे गुड़न तुमसे ना हो पाएगा जी हां हम बात कर रहे हैं मिस्टर अक्षच जिंदल की जो उस करेक्टर में तो आपको बहुत सड़े में नेचर में दिखाई देते हैं डेली आप देखते हैं उनको आज हम उनसे जानते हैं कि वो रियल लाइफ में कितने बबली करेक्टर के हैं हैं हलो सर वेलकम टो टाइमस पंजाब टीवी हलो टाइमस पंजाब अपने बहुत तरीफ करी मेरी अभी-भी अब मैं आपको सड़ावा बनके दिखाऊंगा इग्जाकि परस्ट अफॉल प्लीज इंट्रोड्यू अपने चैनल्स की सिलेक्शन खुद कर सकते हैं तो इसको लेके थोड़ी कन्फूजन है जिसको सौट आउट करने जिसके जवाब देने में खुदायों आपसे आज बात कर दे हैं अपने इस से पहले अपनी स्टार्टिंग जो अपना केरियर लाइन स्टार्ट की थी कितना टाइम हो गया जैसे अभी आपने बताया कि आपका जो बर्थ प्लेस है वो दुबई है तो उसके बाद इंडिया आपका बाय कब सेटल हुए जी मेरा बर्थ दुबई में हुआ था उसके बाद मैं शायद करीब 9 साल का था जब मेरे पेरेंट्स वापस डेली शिफ्ट हो गए बेसिकली देर फ्रम डेली मेरी स्कूलिंग सारी डेली में हुई थी मेरा कॉलेज भी डेली यूनिवर्सिटी में ही था शहीद भगत हाँ थोड़ा पढ़ाई लिखाई कर लेता था उसके बाद मैं कया किया इंटर्सन को जाके मैंने मैंमेनेजमेंट की पढ़ाई करी और 210 में 2010 में मुझे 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 मौका मिला तो वी एनअकटर जो कि बहुत इंटर्सनंग कहनी है आपको दो लाइन में अब बताउंग उसने मुझे एक कार्ड दिया और वो उतर गया अपना कार्ड देके अब मैं हैरान कि पहली बार मतलब इतनी फिल्मी सी चीज हुई मेरे साथ की कादमी स्ट्रेंजर मुझे कार्ड देके चला गया मैंने बात में देखा तो खिडीकी से जो बहुत करके बीड में निकल गया वो मेरा अगला सेशन था तो मैं उतरा मैंने इसको कॉल किया मैंने अपने कार्ड कू दिया तो आप अपकर हैं आप मोडल है क्या मैंने कर नहीं मैं तो स्टूडन हूं वो he was a casting director of endemol production house in Mumbai वो लोग sc जब हम तुम, एंडे मॉल का, उसमें हम एक नया हीरो लाउंच करना चाहते हैं, तो आपका लुप बहुत फिट बैठता है, तो क्या आप आउडिशन देंगे, तो मैं स्टूडेंट मेरा जिन्देगी में कभी मैंने ठेटर भी नहीं किया था उसमें तक, मुझे लगता था क्या मजाक है? तो मैंने एक-डो दोस्तों से बाद करी, उन्वने का कि यार दे दे माजाक में क्या फरक पड़ता है? वर्स्त के सिनारियो क्या होगा नहीं होगा तो मैंने जा के दे दिया ओडिशन तो उन ने मुझे बोल आपको मॉंबई आना है, हम आपका एक प्रॉपर लेना चाहते हैं, तो मैं मुंबई गया है, मैंने लुक्टेस दिया, and on the way back I got a call from them asking me कि how soon can you shift because you've got the role. We must say that was a golden opportunity for you at the time. Golden opportunity मतलब मुझे यसा लगता है कि प्लैटर में सर्फ करके मुझे भगवान ने बोला कि आप actor बनिये, क्योंकि मैंने आपके बारे में यही सोचा है लाइफ में कि आप actor बनेंगे, पढ़ाई लिखाई हो गई बहुत, जितना पढ़ना था पढ़ लिया, लेकिन now your destiny is to be an actor. तो हमने सुने, आपने एक मुवी की थी 2013 में horror story, तो इतने handsome, इतने talented होने के बार, आपने सुना होगा, वो storyline सुनी होगी, आपने कैसे अपने आपको prepare किया कि आपने एक horror movie के लिए play करने हैं करें होगी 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 होरर story film थी वो विक्रम भट जी की थी तो बैनर काफी अच्छा था, डिरेक्टर बहुत अच्छे थे हैं हमारे विक्रम जी, जो रोल मुझे मिला था, वो ये रोल था कि actually उस फिल्म का concept है कि कुछ चार-पांच दोस्त हैं, जो उनका एक friend है, जो कि मैं play करता हूँ, जो अगले दिन US जा रहा है, और वो लड़का करता क्या है, he's an actor, तो रोल भी actor का ही था, फिल्म के अंदर, he's a good looking guy, actor है, बाट कुछ काम के सिल्सिले में, he's going to US for some time, तो दोस्त लोग कहते हैं कि शलो आज रहाथ हम लोग चिल करते हैं, party करते हैं, एक hotel है, जो बंद पढ़ा है बहुत टाइम से, वहाँ जाकर एडवेंचर करते हैं, तो हम लोग वहाँ चले जाते हैं, अब उस होटल में एडवेंचर क्या मतलब हाँ चुडएल रहती है, वो चुडएल लेके करके सब के पीछे बढ़ती है, तो ये लड़का end तक, हिरोईन जो है मेरे opposite, उसको बचाते बचाते बचाते, अपनी जान आखिर में जाके खो देता है, तो रोल मुझे बहुती पॉजिटिव और बहुती लवेबल लगा था, और बैनर भी इतना अच्छा था तो मैंने का वाइनॉट लेक्स्टुएल अपनी वैनिटी से नीचे उपर आने में, हर इंसान सोचता था है कि मेरे साथ कोई चले कोई अकिला ना जाए क्योंकि वो इतनी डार्क, डिंजी और धरावनी जगा थी कि आपको लगता था कि सच में कुछ है यहाँ पर आपका मोरवर एक्सपिरियन्स, यह एक्सपिरियन्स वस वेरी गुड़ ओर अवरॉल तो बहुत अच्पिरियन्स था पहले 10-15 दिन यह डर लगता था लेकिन उसके बाद आप इंसान है रोज जा रहे हैं तो बंदो जाता है एक पॉइंट के बाद फिर तो मसी मजाग चल रहा है चलो उस लोर पे चलते है चलो उस रूम में चलते हैं देखते हैं अकेले केले घुमर होते हैं फिर तो हमने होटल में पूरे तो उसके बाद आपने फिर कौन सी मूवी की अफ्टर 2013 उसके बाद मैंने एक मूवी करी बेजुबान इश्क यह आई थी 2015 में इसमें सनेहा उलाल जी थी और मुगदा गो होगे तो मुझे लगा मैं अक्टिंग कर रहा हूं तो वो भी एक हॉबी की तरह ना ट्रीट करते हुए let's treat it very seriously तो मैंने दो साल सब कुछ छोड़के काम बीच में acting की पढ़ाई करी सरफ वो समझने के बाद की exactly acting होती क्या है I went I stepped back in the industry and I got this role which पहले impression में बहुत ही मुझे difficult अधाई गा क्योंकि एक रोल एक बहुत ही मेच्छ आदमी का है जो की पहली बीवी की महत आ चुकी है लेकिन आज वी उससे बहुत मुझात करता है इसकी शादी हो जाती एक गुड़न नाम की लड़की से जो की 20, 22, 21 साल की लड़की है जो की बहुत ही मेच्छ है बबली है उससे बिलकुल opposite है अब इस आदमी को, ये आदमी हमेशा गुस्टे में रहता है तो वो जो character है वो इतना गुस्टे में रहता हुए भी He's so loving and caring तो वो जो thread है बीच में पकड़ना मुझे बहुत interesting लगा तो मुझे लगता है कि अगर मैंने दो साल पढ़ा ही नहीं की होते है अक्टिंग ही तो मैं ये शाद character play ही नहीं कर पाता और रियल लाइफ में तो खैर मैं बिलकुल भी वैसा नहीं हूँ रियल लाइफ में मैं happy go lucky हूँ, must हूँ नए लोगों से मिलना पसंद करता हूँ अपने अपनी life share करना बहुत पसंद करता हूँ लोगों के साथ और प्यार मोहबद भी मुझे बहुत होती है अक्षट को बिलकुल नहीं होती है मुझे बहुत होती है गुद्धन के साथ कैसा experience चैनर आपका वाइल शुटिंग शीज और विकन से कि वरी बबली करेक्टर शीजए बुद्धन प्लेट प्लेट बाइक काम कर रहा हूं जो कि बहुत ताम से काम कर रही है जो कि एक मैं कहुंगा हमारे सामने जो कॉंपिटिशन में दूसरे चैनल पर शोज है वह बहुत ही दिगज शोज थे तो स्टार्टिंग में हम लोग बहुत हैं अक्षट जिंदल का रोल भी इतना प्रिशेट हो रहा है गुद्धन भी बहुत अप्रिशेट हो रही है अब इतने यंग है इतने हैं तो एक मैं चूर करेक्टर आप प्ले कर रहे हैं तीन बहुत है आपकी तो वह कैसा एक्सपीरियंस रहते हैं अपको कि मेरे लिए अगर मैंने पढ़ा ही नहीं कियो थी ना एक्टिंग की तो मैं अभी समझ ही नहीं पाता कि हाव टू तो अब इतना अब मुझे मजा आने लगा अक्चुली स्टार्टिंग में मैं आपको सच बता हूँ जब मुझे रोल ओफर हुआ था ना मैंने फोन उठाया मुझे का हाई इस निशान्त मैंने का हाँ जी बोल रहा हूं मैं बताए कौन बात कर रहे हैं हम लोग फलाना प्रडक्शना उससे बात कर रहे हैं यह हम एक शो बना रहे आप को पता है आप किससे बात कर रहे हैं मैं निशान्त मलकानी बात कर रहा हूं कोई गल्ती होगी होगी आपसे करें नहीं हमने निशान्त कोई कॉल किया है मैंने का मैं तीस साल का हूं कैते हम जानते हैं मैं तो फिर आप कैसा रोल ओफर कर रहे हैं मुझे कैते आप सुन लिए एक बारी, कारेक्टर के है, मैंने का not interested, फोन रख दिया, फिर दुबारा फोन आया मुझे चैनल की तरफ से, उन्होंने बोला कि देखे, I.B. अंडरस्टांड की पहले impression में यह रोल बहुत ही complicated और out of your age bracket लगता है, but our character looks just like this, he's a handsome, good-looking guy, ek single white hair नहीं है, he's somebody who looks very young, it's just that we are showing him as a mature character. तो then I understood the whole story, और जब कहानी बटा चली, Akshat Jindal की, मुझे इतना प्यार हो गया इस character से, मैंने का मुझे अभी प्ले कर ला है, तो उसके बाद मैंने एक लुक्तेस दिया, and that was it, I got the role. Do you watch Punjabi movies? I love these Punjabi movies, I like these Punjabi movies, I don't know, I don't know if I get a offer in any Punjabi movie, do you want to go for that? If I get a offer in Punjabi movie, I will show you such a Punjabi movie, which I don't know, because I'm from Delhi, I will take a picture with Punjabi, I am very excited to ever be part of the Punjabi film industry, because I think it's a very very big industry now, it's growing at a very rapid pace, international level का fame होता है पही, Punjabi actors का, why not? तो अभी सरा आप अंजाब में आया है, लो धियाना आया है, but is it special purpose to come here? Special purpose तो खहर देखिये, जो professional purpose है, वो यही है कि मैं ट्राइ की नई रगिलेशन, audience को समझा सकूँ, अभी मैं परिवार से मिलने गया था, डुगरी phase 1 में, करी 25-35 लोग थे, उनके बहुत सारे सवाल थे, उन सबको मैंने एक एकर के जवाब दिया, कि कैसे आप अपनी सेलेक्शन कर सकते हैं, अज बहुत से में जब देखते हैं, उनके अच्छा लगा मिल के मुझसे, मुझे भहत मताया कि जो मेरी audience है, जो अगर पर जाके बैठा हूं, और वहीं से बात कर रहा हूं, मैं अपनी महिनत पूरी करता हूं और हया। अपना प्रेशर साइम हमें देने के लिए तो आपने देखा यह थे हमारे साथ मिस्टर निशान्त मलकानी अक्षर जिंदल ऑफ गुड़न तुमसे ना उपाएगा जिस सीरियल को आप डेली बेसिस पे देखते हैं उसे बहुत एप्रिशेट करते हैं और उस सीरियल को बहुत प्यार भी देते हैं तो देखा आपने रियल लाइफ में उन्होंने हमसे अपने साथ हमारे साथ कुछ वंडरफुल मूमें शेयर किये और आपको यह भी पता लगा कि वो बिल्कुल भी खडूसनी है और बहुत ही बबली नेचर के बहुत ही स्वीट परसन है वोफुली मज़ा आया होगा और हमने भी उनसे शेयर किये कुछ बहुत प्यारे मूमेंट्स कैमरामेन आमन दिप के साथ शिप्रा पसरीजा टाइमस पंजाब टीवी